Hello traders and welcome to the studio. Traders, कल हमने चार स्टॉक्स दिए थे ट्रेड करने के लिए एंड कल के लिए भी चार स्टॉक देंगे ट्रेड करने के लिए। तो सबसे पहले जो स्टॉक हमने कल दिए थे उन्होंने आज कैसे परफॉर्म किया एंड उसके बाद में फिर हम लोग कल के स्टॉक्स पर बढ़ेंगे। कल हमने चार स्टॉक आप लोगों को दिए थे, जिसमें से पहला था वेदांता। हमने क्या बोला था, वेदांता के अंदर सिर्फ शॉर्ट सेलिंग कीजिएगा, कल के दिन इसके अंदर रेड कैंडल ही फॉर्म होगी। सो पूरे दिन देखिए ये स्टॉक ऊपर की तरफ नहीं गया है और इसके हमने एग्जैक्ट कुछ लेवल्स दिए तो उसके वहाँ पर आप लोगों को एंट्री लेनी थी और उसी जगह से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था। इसके अलावा जो दूसरा ट्रेड था हमारे पास जे एस डब्ल्यू स्टील, इसके अंदर भी हमने कहा था कि ये स्टॉक कल अपसाइड की तरफ जाना मुश्किल रहेगा, रेड कैंडल ही फॉर्म हो सकती है डे टाइम फ्रेम के अंदर। तो जे एस डब्ल्यू स्टील ने भी देखिए आज पूरे दिन अपसाइड का कोई मूव नहीं दिखाया, ये सिर्फ गिरता ही रहा है अपने लेवल से, जो लेवल आपको मार्क करके दिया था। तीसरा ब्रिटानिया, ब्रिटानिया के अंदर हमने कहा था Green Candle फॉर्म होगी, इसके अंदर हमने लेवल मार्क करके दिया था, इसी जगह से सेल करना था, सॉरी बाई करना था। तो पूरे दिन ये स्टॉक भी नीचे नहीं गिरा, इसने सिर्फ और सिर्फ अपसाइड का मूवमेंट ही दिखाया और एक Green Candle फॉर्म कर दी हाई वॉल्यूम के साथ डे टाइम फ्रेम पर। दूसरा ब्रिट, अ, हिंदुस्तान यूनिलीवर, हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर बाइंग करनी थी, प्रीवियस डे का जस्ट लो था, इस जगह से हम लोगों को बाइंग करनी थी। देखिए फाइव मिनट का टाइम फ्रेम, यहाँ पर प्राइस ओपन हुआ, ओपन होने के साथ साथ नीचे गिरा, फिर ये अपसाइड की तरफ गया और वापस से देखिए हमारे लेवल पर आया और इसने कितने अच्छे अच्छे बाइंग के सिम्टम्स दिए। और इसके बाद में फिर प्राइस हमारा पूरे दिन ऊपर ही रहा, ये दोबारा नीचे नहीं आया है। बाइंग करना था अपने लेवल से ही ये बाई हुआ है और इसने डे टाइम फ्रेम पर, हालांकि अगर कलर वाइज है टेक्निकल हम लोग जाएंगे तो, तो ये ग्रीन, अ, रेड कैंडल ही है, बट अगर हम कंपेयर करेंगे कि ओपन क्या है इसका, देखिए आज जो प्राइस अपना यहाँ पर देखिएगा वेबसाइट में, आज की मार्केट की जो ओपनिंग है 2587 और जो क्लोजिंग है 2586.70, मतलब समझ रहे हैं एक रुपये सत्तर पैसे का फ़र्क है। अदरवाइज ये कैंडल भी अपनी एक Green Candle फॉर्म होती। चार स्टॉक दिए थे, चारों ही स्टॉक्स ने अच्छा परफॉर्म किया है। जो भी स्टॉक हम देंगे ट्रेड करने के लिए आपको एक लेवल दे देंगे, आपको एक व्यू दे देंगे, एक स्टॉक दे देंगे, उसके ऊपर एनालिसिस करके ट्रेड एग्जीक्यूट करो। आप देखना प्रॉफिट में ही रहोगे। टारगेट हम जिस तरह से बोलते हैं उतना ही लगाना, 0.5% का टारगेट मिल ही जाएगा। मनी को मैनेज करके ही ट्रेड एग्जीक्यूट करना। कल के लिए स्टॉक्स नोट कर लीजिए। सबसे पहले रिलायंस, रिलायंस के अंदर आप कल सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग करोगे। दो पॉइंट दो प्राइस हम आपको दे रहे हैं 2359.90, या तो इस जगह से आप लोगों को शॉर्ट सेलिंग करनी है या फिर 2349। शॉर्ट सेलिंग करने का तरीका क्या है कि जब प्राइस आपका इस लेवल पर जाएगा अपनी फॉर्मेशंस आपको फाइंड करनी है सेलिंग के। सेलिंग के फॉर्मेशंस का मतलब होता है कि कोई भी बियरिश फॉर्मेशन आपको आपके लेवल के पास से देखनी है और जैसे यहाँ पर फॉर्मेशन आपको दिखेगी नीचे की तरफ ब्रेकआउट होगा, चाहे ये वाला लेवल हो चाहे ये वाला लेवल, यहाँ से आप लोगों को शॉर्ट कर देना। 0.5% का आपका, अ, टारगेट रहेगा। बुक करके चुपचाप बाहर निकल जाना। बाइंग करना नहीं है रिलायंस के अंदर, सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही करनी है और कल के दिन में भी चांस है कि इसके अंदर रेड कैंडल ही फॉर्म हो। इसके अलावा दूसरा स्टॉक अपने पास विप्रो, विप्रो के अंदर भी कल हम देख रहे हैं कि एक रेड कैंडल फॉर्म हो सकती है।
लेवल जो हमारा इसके अंदर निकला है four zero eight point three zero and four zero seven point six zero, ये वाला पॉइंट है। इस जगह से ही हम लोग इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करेंगे। प्राइस अगर ऊपर जा रहा है तो फिर जाने दीजिएगा, बाई नहीं करना है, हो रहा है होने दो उसको, हमें मतलब नहीं है। हम ऐसा मान करके चलते हैं कि कल विप्रो के अंदर एक रेड कैंडल फॉर्म होगी, सेलिंग का मौका मिलेगा तो करेंगे, बाई हो रहा तो जाने दो, मतलब नहीं हमको। तीसरा स्टॉक है हमारे पास मणप्पुरम। मणप्पुरम के अंदर आप सिर्फ बाइंग करोगे, कल के दिन इसके अंदर एक Green Candle फॉर्म हो सकती है, तो सिर्फ कोशिश कीजिएगा बाइंग करने की। एंड बाइंग करने का जो अपना एरिया होगा वो ये वाला होगा, ये पॉइंट। और दूसरा देखिए एक पॉइंट इस जगह पर रुक गया है, ये वाला है ना, आज का जो प्रीवियस डे का जो प्रीवियस टू प्रीवियस डे का जो लो पॉइंट है वो, और दूसरा ये वाला एरिया। इन दोनों ही लेवल्स अगर अपसाइड से मौका मिलता है तो यहाँ से बाइंग मार दीजिएगा, या फिर इस जगह से मौका मिलता है तो यहाँ से बाई कर लीजिएगा। 0.5% का टारगेट लेकर के चुपचाप बाहर निकल जाएगा। सिर्फ बाइंग करनी, सेलिंग मत कीजिएगा। मणप्पुरम अगर नीचे गिर रहा है तो फिर जाने दो, फिर वो अपने किसी काम का है नहीं, हम सिर्फ इसके अंदर बाइंग करेंगे। दूसरा कॉन्कोर, कॉन्कोर के अंदर भी हम लोग सिर्फ बाइंग करेंगे। एरिया अपना जो ट्रेड करने का होगा वो एग्जैक्ट जो लेवल अपने मार्क करके दिया आपको 616.35, इस जगह से आप लोग सिर्फ बाइंग करोगे, इसके अंदर सेलिंग नहीं करनी है। इन चारों स्टॉक्स को नोट करके अपने पास रख लीजिए, लेवल मार्क करके अपने पास रख लीजिए, जैसा भी होता है कल एक अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करने की कोशिश कीजिएगा। इसके अंदर हमने व्यू आपको क्लियर कर दिया है, कोई दो राय इसके अंदर नहीं कि ब्रेकआउट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हो जाए आप बाई कर लेना या नीचे की तरफ ब्रेकआउट हो जाए सेलिंग, कुछ भी नहीं है। जो लेवल दे दिया है बाइंग करना है, सेलिंग मत करना। और जिन स्टॉक्स में सेलिंग करनी उसमें आपको मालूम फिर उसमें बाइंग नहीं होगा। व्यू क्लियर रखे, ट्रेड मारो, आप देखना एक अलग ही लेवल का कॉन्फिडेंस होगा। मनी मैनेज कर लेना, रिस्क मैनेज कर लेना और पूरी तरह से टारगेट जैसे मिल रहा है, एक बार अगर प्रॉफिट में आ गया तो दोबारा लॉस में कन्वर्ट नहीं होने देना उसको, ठीक है। कल के लिए ऑल द बेस्ट. एक अच्छा ट्रेड एग्जीक्यूट करके एक बेहतर एनर्जी के साथ हम लोग वापस से कल फिर मिलेंगे। Thanks and we will meet again.